जीत की हैट्रिक लगाएँगे दादा गौतम। सफीदों का राजपूत समाज आया दादा गौतम के साथ। मुख्यमंत्री पुष्कर धामी के आने से दादा गौतम के पक्ष में आए समीकरण। सफीदों का राजपूत समाज भी अब दादा गौतम और भाजपा के साथ आ गया है। राजपूत समाज बीजेपी का कोर वोटर माना जाता है। सफीदों से दादा गौतम भाजपा के प्रत्याशी हैं। इससे पहले वे दो बार विधायक बन चुके हैं। दादा गौतम के प्रचार में राजपूत समाज के सबसे बड़े गाँव मुआना में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर धामी पहुँचे। धामी राजपूत समाज के सबसे बड़े नेताओं में से एक हैं। राजपूत समाज उनकी बात मानता है। पुष्कर धामी ने इस चुनाव में राजपूत समाज से दादा गौतम के पक्ष में वोट डालने की अपील की है, जिसका असर बड़ा पड़ता दिख रहा है। दादा गौतम को बड़ा फ़ायदा मिलने की उम्मीद है। बता दें कि सफीदों के सबसे बड़े गाँव मुआना में पुष्कर धामी की बात से समीकरण एक तरफा दादा गौतम के पक्ष में आ गए हैं। ग्यारह हज़ार वोटों वाले इस गाँव में दादा गौतम की जीत पक्की मानी जा रही है। माना जा रहा है कि उन्हें यहाँ से भारी लीड मिल सकती है। मुख्यमंत्री की इस जनसभा के बाद सफीदों में लगभग 8000 राजपूत समाज की वोटें हैं, जो अब पूरी तरह से बीजेपी के साथ दिखाई दे रही हैं। चार गाँव के चारों गाँव अब बीजेपी के साथ खड़े नज़र आ रहे हैं। दादा गौतम को मुख्यमंत्री पुष्कर धामी के आने का विशेष फ़ायदा मिलेगा। उनके साथ ओबीसी के बड़े नेता और उत्तराखंड सरकार में मंत्री विनय रोहिल्ला भी पहुँचे थे। विनय रोहिल्ला ने भी दादा गौतम के पक्ष में वोट डालने की अपील की है, जिससे ओबीसी समाज में भी प्रभाव पड़ रहा है। खबर तहलका के लिए विकास रोहिल्ला की खास रिपोर्ट।